हेलो बच्चों, जय हिंद। आज हम, आज का सेशन होगा बच्चों Friedel-Crafts reaction. पहले तो हम समझेंगे बच्चों ये Friedel-Crafts reaction है क्या चीज़, और फिर देखेंगे बच्चों ये कितने तरह की होती है, और फिर देखेंगे इसमें रिएजेंट कौन-कौन से यूज होते हैं बच्चों, और लास्ट में हम इसके मैकेनिज्म देखेंगे। और मैकेनिज्म इसकी बहुत ही इंटरेस्टेड है बच्चों, मज़ा आएगा आज, ठीक है। तो इतना मज़ा नहीं आएगा लेकिन आएगा, ठीक है। तुम लोग जितना मज़ा भोजपुरी चैनल पर लेते हो उतना मज़ा नहीं आएगा, लेकिन आएगा बच्चों, पढ़ने में मज़ा आएगा, ठीक है। तो चलो वीडियो बच्चों शुरू करते हैं। पहले तो हम देखेंगे बच्चों what is meaning of Friedel-Crafts reaction. हमने सभी बच्चों को इसके पहले वाले वीडियो में चर्चा किया था बच्चों, जो हेलो एरिन्स या एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन या कंपाउंड्स होते हैं बच्चों, एरोमेटिक कंपाउंड जो होते हैं वो जनरली, जनरली बोल रहे हैं बच्चों electrophilic substitution reaction देते हैं। अब इसका रीजन भी हमने बताया था बच्चों, हेलो एल्केन या हेलो या क्लोरोबेंजीन में हमने आपको बताया था ये क्यों इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन देती है, न्यूक्लियोफिलिक क्यों नहीं देती बच्चों। तो इसको इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपकी चर्चा किया था, और जो बच्चे नए हैं नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को देखने के बाद देखिएगा। और हमने आपको बताया था electrophilic substitution reaction क्या है बच्चों, when hydrogen of benzene ring replaced by any electrophile that is called electrophilic substitution reaction. उसी को हम कहते हैं बच्चों electrophilic substitution reaction. अब यहाँ पर ध्यान है बच्चों, हम एक शब्द बोल रहे हैं बेंजीन रिंग की, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल बेंजीन रिंग पर ही अटैक करता है। क्यों बच्चों? इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंट स्पीसीज होती है और, और बेंजीन रिंग इलेक्ट्रॉन रिच होती है, तो इलेक्ट्रॉन रिच पर ही बच्चों वो जहाँ इलेक्ट्रॉन रिच रहेगा वहीं इलेक्ट्रोफाइल अटैक करते हैं बच्चों। और इसके कई हमने रीजन आपको बताया था। तो आज चलते हैं पहले बच्चों, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम देखते हैं बच्चों Friedel-Crafts reaction क्या है, और फिर हम देखते हैं ये कितने तरह की होती है। तो चलिए बच्चों, Friedel-Crafts reaction क्या है बच्चों, when, when hydrogen, hydrogen of benzene ring बच्चों, बेंजीन रिंग मतलब बेंजीन रिंग की हाइड्रोजन बच्चों रिप्लेस्ड कर दी जाती है, रिप्लेस्ड बाय एल्काइलिक ग्रुप और acyl group R C O plus, इसे एसिल ग्रुप कहते हैं बच्चों, in presence of, presence of anhydrous, anhydrous A L C L three called Friedel-Crafts reaction. तो कहता यह है बच्चों कि जब बेंजीन रिंग की हाइड्रोजन एल्किल ग्रुप द्वारा, एल्किल या आप कार्बोनियम आयन, एल्किल कार्बोनियम आयन जिसे कहते हैं, एल्किल कार्बोनियम आयन या एसिल ग्रुप द्वारा रिप्लेस कर दी जाती इन प्रेजेंस ऑफ बच्चों एनहाइड्रस एल्युमिनियम क्लोराइड। यहाँ पर बच्चों हम कोई भी लुईस एसिड ले सकते हैं, लेकिन बच्चों चूंकि ये नेमिंग रिएक्शन है, फ्रीडल क्राफ्ट ने इसी को लिया था, इसलिए हम इसको बदल नहीं सकते हैं बच्चों। आप कोई भी लुईस एसिड लेंगे बच्चों, प्रोडक्ट वही बनेगा, लेकिन यहाँ पर चूंकि हम नेमिंग रिएक्शन पढ़ रहे हैं बच्चों और ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो जो फ्रीडल क्राफ्ट ने लिया था उसी रिएजेंट का हम प्रयोग करेंगे बच्चों। अब जरा एक एग्जाम्पल देखते हैं बच्चों। सवाल ये है कि ये जो एल्काइलिक ग्रुप है बच्चों, ये कहाँ से आएगा, पहली बात, और जो एसिल ग्रुप है बच्चों, ये एसिल ग्रुप है, ये ये कहाँ से आएगा, ठीक है, और ये बच्चों हर समय कहाँ से आएगा, अभी मैं आपको इसकी चर्चा करूँगा। ये आपके सामने बच्चों एक क्वेश्चन मार्क है, ये कहाँ से आएंगे। पहले तो हम देख लेते हैं बच्चों ये है क्या चीज़, इसके बाद हम इसके क्लासिफिकेशन पर आते हैं बच्चों, कितने तरह की होती है। तो चलिए हम शुरू करते हैं बच्चों। जरा देखिए यहाँ पर होता यूँ है बच्चों, चूँकि हम हैलो एरिन्स में क्लोरोबेंजीन की चर्चा करने वाले हैं बच्चों, तो ये आपकी है क्लोरोबेंजीन। और जब यहाँ पर आर प्लस, आर का मतलब है बच्चों C H three methyl car carbonium ion, ethyl carbonium ion, propyl carbonium ion, what, तो ये एल्किल है बच्चों कार्बोनियम आयन के रूप में। सवाल ये है बच्चों ये आएगा कहाँ से, तो ध्यान दें बच्चों। अब आप खुद सोचो बच्चों, ये पॉजिटिव कब होगा, जब कार्बन से बहुत ज़्यादा हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होगा, तभी तो बच्चों इस शेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ खींच करके ये माइनस और ये प्लस में बदलेगा। तो हम यहाँ पर लेते हैं बच्चों एल्किल हैलाइड, यहाँ पर हम लेते हैं बच्चों एल्किल हैलाइड, ठीक है, और हम A L C L four, A L C L three anhydrous के प्रेजेंस में होगा। तो सभी बच्चों को पता है कि यहाँ पर सभी जगह कार्बन हाइड्रोजन है बच्चों, तो ये ग्रुप जो है ये हैलोजन बच्चों इसके साथ कंबाइन भी कर सकती है और इसके साथ भी कंबाइन कर सकती है, चेक करना बच्चों। तो एच एक्स के रूप में बाहर निकलेगा। अब ये आर्थो पर भी जाग जुट सकता है बच्चों और पैरा पर भी। तो आपके दो डिजायर प्रोडक्ट बनने वाले हैं बच्चों। ये आपका यहाँ पर C S C ortho position पर लग गया बच्चों और आपका दूसरा लग गया आपका पैरा पर। सवाल ये है बच्चों इसमें मेजर प्रोडक्ट कौन होगा, तो मेथिल ग्रुप बच्चों, मेथिल के जाने बच्चों, कार्बन से लगी हुई हाइड्रोजन कभी भी हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनाती, क्लोरीन तो बनाती ही नहीं है, तो इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड ना होने के कारण अर्था आर्थो है बच्चों और ये पैरा, इसका नाम क्या होगा बच्चों, आर्थोमेथिल, आर्थोमेथिल क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन। अब ये पैरा है, पैरामेथिल क्लोरोबेंजीन, यही आपका क्या होगा बच्चों, मेजर प्रोडक्ट होगा, याद है ये माइनर होगा। ऐसा मैंने क्यों बोला बच्चों, पहली बात तो ये नज़दीक है, हैं, स्टेरिक इफेक्ट बहुत ज़्यादा है, हिंडर्स ज़्यादा है बच्चों, और दूसरी बात अनसिमेट्रिकल है, जबकि यहाँ पर दूर दूर ग्रुप लगे हुए हैं बच्चों, यहाँ पर आपका सी एच थ्री ग्रुप दूर लगा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर सिमेट्रिकल है और लेस हिंडर्ड है, इसलिए ये मेजर प्रोडक्ट बनेगा बच्चों, और ये बनेगा लेकिन बहुत माइनर। तो यहाँ पर तो ये बच्चों आपका बेंजीन रिंग की हाइड्रोजन रिप्लेस कर दी जा रही है किसी एल्किल ग्रुप द्वारा, तो एल्काइलेशन कहलाएगा बच्चों। अगर इसके द्वारा हटा दी जाए एसिल ग्रुप तो acylation कहलाता है। तो इसमें एनहाइड्रस एल्युमिनियम क्लोराइड होना जरूरी है बच्चों, ठीक है। तो चलिए हम शुरू करते हैं बच्चों, इसकी कितने तरह की होती है और उसकी मैकेनिज्म पर हम चर्चा करते हैं। ये तो रहा बच्चों Friedel-Crafts reaction, बहुत ही सिंपल है। तो यह क्या है बच्चों, when hydrogen of benzene ring replace by alkyl और acyl group in presence of anhydrous aluminium chloride to forms ortho and para product. These are para product are <laughs> major product because it is steric, less steric hindrance as well as symmetrical in nature बच्चों। तो चलिए हम चलते हैं बच्चों, इसके पहले हम टाइप्स को देखते हैं और फिर इसके मैकेनिज्म पर आते हैं, आखिर ये रिएक्शन बच्चों हो कैसे रही है। तो चलिए, तो ये बच्चों दो तरह की हो जाती है, alkylation और acylation. जब हाइड्रोजन एल्किल ग्रुप द्वारा जुड़ जाए, हट जाए बच्चों तो उसे कहते हैं alkylation, और जब एसिल ग्रुप द्वारा हट जाए तो acylation कहते हैं बच्चों। तो ये Friedel-Crafts reaction बच्चों दो तरह की होती है, एक होती है alkylation, alkylation और दूसरा होता है बच्चों acylation, acylation. तो alkylation में क्या होता है बच्चों, हाइड्रोजन बेंजीन रिंग की रिप्लेस्ड कर दी जाती है एल्किल ग्रुप द्वारा। अब यहाँ पर alkyl group C H three plus भी हो सकता है, C two H five plus भी हो सकता है, व्हाट एवर। और यहाँ पर बच्चों जब ये हाइड्रोजन रिप्लेस्ड कर दी जाती है बच्चों, रिप्लेस्ड कर दी जाती है एसिल ग्रुप द्वारा, ध्यान रहे बच्चों, that is a acyl group, ठीक है। अब यहाँ पर आर के स्थान पर बच्चों कुछ भी ले सकते हैं, मेथिल, एथिल, प्रोपिल कुछ भी ले सकते हैं। तो ये बच्चों आपका एसिल ग्रुप है, तब इसे कहते हैं बच्चों acylation. तो when benzene ring of hydrogen replace by alkyl group in presence of anhydrous aluminium chloride act as a Lewis acid, then that is called alkylation. और इसे कहेंगे बच्चों जब हाइड्रोजन एसिल ग्रुप द्वारा हट जाए, ठीक है, उसे कहेंगे acylation. तो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम alkylation जानेंगे बच्चों, फिर जाते हैं acylation पर और फिर इन दोनों के मैकेनिज्म पर आते हैं बच्चों। तो ध्यान रहे इसकी मैकेनिज्म बच्चों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है, ठीक है, और इससे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं बच्चों कि इसमें what work of the anhydrous aluminium chloride. तो इसका जवाब बच्चों इसी वीडियो के अंतर्गत आगे हम आपको देंगे, ठीक है। तो पहले तो हम देखेंगे बच्चों, हम पढ़ने वाले हैं alkylation, alkylation में तो पहले तो हम बच्चों क्लोरोबेंजीन ही ले लेते हैं। चलो हमने क्लोरोबेंजीन ले लिया बच्चों, और सभी बच्चों को पता है इस क्लोरोबेंजीन में यहाँ पर बच्चों क्लोरीन है, ठीक, और यहाँ पर हमने लिया है बच्चों C H three C L, कोई एल्किल क्लोराइड हम यहाँ पर ले लेंगे जो कि एल्किल कार्बोनियम आयन को प्रोवाइड करेगा एज ए न्यूक्लियोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल के रूप में बच्चों। अब यहाँ पर होता क्या है, यहाँ पर हमें एनहाइड्रस रखना है बच्चों A L C L three, जो एक प्रकार का क्या होता है बच्चों, लुईस एसिड होता है और कैटलिस्ट का भी काम करता है बच्चों, कैटलिस्ट का काम करता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आर्थो और पैरा हाइड्रोजन को हटा करके, अब यहाँ से हाइड्रोजन हटेगा बच्चों तो ये तो पहले से ही माइनस और पॉजिटिव है, तो इसके साथ ही हो लेगी तो क्या बनाएगा बच्चों, एच सी एल। अब आपको कुछ नहीं करना है बच्चों, जो कार्बोनियम आयन जनरेट हो रहा है उसे आप एक बार आर्थो पर जोड़िए बच्चों और एक बार जोड़ दीजिए पैरा पर। चूँकि हमने आपको बताया था बच्चों क्लोरीन आर्थो पैरा डायरेक्टिंग होती है, चूँकि यहीं पर बच्चों negative charge density ortho para पर बहुत ज़्यादा होती है। ये तो बच्चों रहा इसकी मैकेनिज्म, इसका रिएक्शन। अब इसके मैकेनिज्म पर देखते हैं बच्चों किस तरह से हुई। ध्यान रहे बच्चों, अगर हम देखें तो पूरा खेल बच्चों एल्युमिनियम क्लोराइड का है। तो यहाँ पर एल्युमिनियम क्लोराइड के अगर लुईस डॉट स्ट्रक्चर को देखो बच्चों तो एल्युमिनियम थर्ड ग्रुप का है, तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट थ्री इलेक्ट्रॉन है। अब क्लोरीन के साथ बच्चों एक एक इलेक्ट्रॉन से बॉन्ड बनाया हुआ है, तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट पर बच्चों केवल और केवल सिक्स इलेक्ट्रॉन हैं, मतलब इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है बच्चों। ये अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को क्या कर सकता है बच्चों, एक्सेप्ट कर सकता है। और लोन पेयर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ही सभी बच्चे जानते हैं लुईस एसिड की तरह व्यवहार करता है बच्चों। तो यहाँ पर सब खेले, इसको है बच्चों एल्युमिनियम क्लोराइड में एल्युमिनियम को है सख्त इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत, चूँकि इसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ है। अब होता क्या है, जो यहाँ सी एच थ्री और सी एल कार्बन और क्लोरीन के मध्य बॉन्ड बना हुआ है, इस पर बच्चों ये आंख गड़ा देता है। चूँकि ये जानता है कि क्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रॉन को खींचेगी, इसको फुसलाता है, तो ये बड़े आराम से फुसल भी जाती है माइनस और ये प्लस में। अब इसके साथ बच्चों चिपक लेती है और बनाएगी क्या बोलो, A L C L three तो पहले से ही था, एक नेगेटिव आ गया तो A L C L four हो गया, इस पर एक माइनस। और यहाँ पर सभी बच्चे देख रहे हैं ये जनरेट हुआ बच्चों, और यही इलेक्ट्रोफाइल है, यही आपका अटैकिंग रीएजेंट होगा बच्चों। अब ये अटैकिंग रीएजेंट जब मालूम हो गया तो आपको कुछ नहीं करना है, आर्थो पैरा पर चिपका देना है, बस ख़त्म। अब होगा क्या, जरा इधर देखो बच्चों, अब होता यूँ है कि जो क्लोरोबेंजीन है बच्चों, ये आपकी क्लोरोबेंजीन है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन है, यहाँ पर हाइड्रोजन है। अब यहाँ पर बच्चों C H three plus methyl carbonium ion जो कि इलेक्ट्रोफाइल है बच्चों, तो ये इस पर अटैक करता है, यहाँ के हाइड्रोजन यहाँ के हाइड्रोजन हटाएगा बच्चों आर्थो पैरा पर, और आपका जो बनेगा सी एल और सी एच थ्री बना बच्चों आर्थो पर, और आपका बना ये देखो सी एल और यहाँ पर बना बच्चों सी एच थ्री, ये आपका पैरा बना, ये आर्थो बना, और सभी बच्चों को पता है ये मेजर प्रोडक्ट होगा बच्चों, ठीक है। और यहाँ H plus बाहर निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बच्चों इलेक्ट्रॉन इधर आए हैं तो इलेक्ट्रॉन इधर आएगा तो ये कार्बन नेगेटिव हो जाएगा बच्चों, और ये हाइड्रोजन H के रूप में। अब होगा क्या बच्चों, ये हाइड्रोजन को सख्त ज़रूरत है किसी इलेक्ट्रॉन की। अब इलेक्ट्रॉन कौन प्रोवाइड करेगा, A L C L four minus. अब ये करता क्या है, ये सी एल माइनस इलेक्ट्रॉन लेकर के अलग हो जाती है, इसके साथ कंबाइन कर लेती है बच्चों, एच सी एल बना लेती है, और फिर A L C L three बच्चों जनरेट हो जाता है। इसका मतलब ये कैटलिस्ट का काम करता है। तो यहाँ सभी बच्चे देखे एनहाइड्रस एल्युमिनियम क्लोराइड दो काम कर रही है बच्चों। पहली बात तो इट जनरेट टू द का क्या बच्चों, ये जनरेट कर रही है इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है। कई बार पूछा गया है बच्चों, ये क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं। और दूसरी बात, इस रिएक्शन को पॉजिटिव कैटलिस्ट का काम कर रही है, रिएक्शन को बढ़ा रही है। क्योंकि कैटलिस्ट क्यों है बच्चों, जहाँ से मैंने रिएक्शन शुरू किया था बच्चों वहीं आकर के यहाँ पर ही बन गया, यहाँ से हमने शुरू किया ये फिर बन गया, अर्थात ये क्या है बच्चों, एक्ट एज ए कैटलिस्ट है। तो यहाँ पर दो डिजायर प्रोडक्ट बने बच्चों, आर्थो आर्थोमेथिल क्लोरोबेंजीन, पैरामेथिल क्लोरोबेंजीन, जिसमें paramethyl chlorobenzene that is a major product because it have symmetrical and less hindered. अब हम आते हैं बच्चों दूसरी रिएक्शन को देखते हैं जिसे कहते हैं acylation. ये alkylation रहा बच्चों, अब हम देखते हैं acylation क्या है। तो चलिए हम acylation देखते हैं बच्चों। ध्यान रहे बच्चों, ये जो हम आपको बता रहे हैं इस पर शॉर्ट नोट लिखने के लिए बच्चों आती है, और इस पर फिलिंग ब्लैंक बैग में भी आता है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। ध्यान रहे बच्चों, आपकी नेमिंग रिएक्शन जितनी भी होंगी बहुत इंपॉर्टेंट होगी। हमारा सीरीज इसी पर चल रहा है, जितने पहले बच्चों को नेमिंग रिएक्शन है उसको हम बता देते हैं, इसके बाद हम आगे देखते हैं बच्चों। अब हम आते हैं बच्चों acylation. acylation में एसिल ग्रुप आता है बच्चों। यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल जो होता है बच्चों वो R C double bond O O और यहाँ पर बच्चों कार्बन पॉजिटिव होगा बच्चों। ये होता है एसिल ग्रुप है बच्चों। होता क्या है जरा हम एक एग्जांपल लेके देखते हैं बच्चों। हमारे पास क्लोरोबेंजीन है, ये लो मैंने क्लोरोबेंजीन ले लिया बच्चों। अब सवाल उठता है एसिल ग्रुप आएगा कहाँ से? अब वहीं से आएगा बच्चों जहाँ पर ये <clears throat> ये एसिल ग्रुप है बच्चों, सॉरी ये एसिल ग्रुप है। अब यहाँ पर एक आएगा कहाँ, अब आप खुद सोचो बच्चों, ये है और यहाँ पर ये पॉजिटिव होना है बच्चों, ठीक है। तो हमें ऐसा ग्रुप जोड़ना होगा जो कि पहले से ही बच्चों बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर बच्चों सी एच थ्री ले लेते हैं। इसे कहते हैं बच्चों प्रोपेनोइल क्लोराइड, ये एसिड क्लोराइड है बच्चों। अब कार्बन और इसके मध्य बॉन्ड बना हुआ है, इसकी अच्छी खासी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, खींचती है बच्चों अपने इलेक्ट्रॉन को, और तब ये माइनस में हो जाएगी और इतना प्लस होगा। अब यहाँ की हाइड्रोजन बच्चों, यहाँ की हाइड्रोजन इससे कंबाइन करेगी, ठीक है, और बनाएगी आपका एच सी एल। अब यहाँ पर ये इतना ग्रुप बच्चों जो एसिल ग्रुप है ये आर्थो और पैरा पर चिपक जाएगा और हमारा प्रोडक्ट बन जाएगा। ये देखो यहाँ पर सी एल था बच्चों सी, अब यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर आपका सी एच थ्री बना बच्चों। और दूसरा जो प्रोडक्ट बनेगा बच्चों वो आपका पैरा पोजीशन पर जाएगा। यहाँ पर सी एल था, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और सी एच थ्री बना। अब जरा ध्यान देना बच्चों, इसका नाम बच्चे लोग नहीं, ये आर्थो है और ये क्या है बच्चों पैरा। अब जरा ध्यान दो बच्चों, यहाँ पर आपका C H three, C double bond O और सी एच थ्री है, तो क्या ये एसीटोन नहीं है क्या बच्चों? है। तो यहाँ पर देखो ये तो बच्चों कीटोनिक ग्रुप आपको लग रहा है, देख रहे हो ना, ये कीटोन ग्रुप है बच्चों, और ये एसीटोन में एल्किल ग्रुप मेथिल ग्रुप के स्थान पर क्या है बच्चों, पूरा का पूरा क्लोरोबेंजीन लगा हुआ, देख रहे हो ना, ये देखो। तो इसका नाम क्या होगा बच्चों, आर्थो, आर्थो Chlorobenzene, benzene, orthochlorobenzene, acetophenone, acetophenone, orthochlorobenzene acetophenone और पैराक्लोरोबेंजीन एसिटोफिनॉन बनेगा बच्चों। और ये ही आपका क्या होगा बच्चों, मेजर प्रोडक्ट होगा। क्यों? क्योंकि ये इसमें लेस हिंडर्ड है और आप सभी बच्चे जानते हैं क्लोरोबेंजीन में पैरा पोजीशन वाला ही जो है वो मेजर प्रोडक्ट होता है बच्चों। इस चीज़ का याद रखिए, कभी कभी मेजर प्रोडक्ट ही पूछ लेता है। अब होता क्या है बच्चों, अगर हमें ये इलेक्ट्रोफाइल कैसे जनरेट हुआ यही हमें मालूम हो जाए तो हमारा काम चल जाएगा। तो होता क्या है बच्चों, आपका C H three C double bond O और सी एल एथेनॉइल क्लोराइड। अब यहाँ पर बच्चों पिक्चर में आता है एल्युमिनियम क्लोराइड, ये इलेक्ट्रॉन लेकर के अलग होगा माइनस, इसके साथ ये बॉन्ड बना बिल्कुल वैसे ही बच्चों, तो A L C L four बना बच्चों। अब चूंकि माइनस आ गया इस पर और जनरेट होता है बच्चों C S three C double bond O और पॉजिटिव, यही बच्चों इलेक्ट्रोफाइल है। अब इलेक्ट्रोफाइल मिल गया तो एक बार आर्थो पर चिपका दो बच्चों, एक बार पैरा चिपका दो, प्रोडक्ट हमारा तैयार है। अब होता क्या है, एच प्लस भी तो आएगा बच्चों, चूँकि यहाँ पर एच प्लस भी तो निकल रहा है बच्चों, हाइड्रोजन हट रहा है, तो इसको है इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत। अब A L C L four picture में आएगा बच्चों, ये अपने क्लोराइड आयन को, ये क्लोरीन इलेक्ट्रॉन लेकर अलग हो जाएगी और बना लेगा बच्चों एच सी एल और हमारा बन जाएगा A L C L three. तो यहाँ पर बच्चे लोग देख रहे हैं फिर जनरेट हो गया, यहीं से हमने शुरू किया था बच्चों, यहीं पर आ गया, तो ये कैटलिस्ट का काम कर रहा है, ठीक है। तो ये तो रहा बच्चों आपका Friedel-Crafts reaction. ध्यान रहे बच्चों, ये Friedel-Crafts reaction केवल और केवल आपको कहाँ चिपकाना है ये डिपेंड करता है बच्चों इस ग्रुप पर, प्लस आई इफेक्टिंग ग्रुप है या प्लस एम है या माइनस एम है, इसको देखना पड़ेगा बच्चों। अगर ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन होता है बच्चों, नेक्स्ट टाइम पर हम आपको बता देंगे मेसोमेरिक इफेक्ट और रेजोनेंस एम इफेक्ट क्या होता है, माइनस एम इफेक्ट क्या होता है बच्चों, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना उसके बच्चों आर्थो और पैरा पर आप डिसीजन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो रहा बच्चों आपका Friedel-Crafts reaction और हमने आपको alkylation, तो हम फिर से रिवाइज करवा दे रहे हैं बच्चों। जो Friedel-Crafts reaction क्या होती है, जब भी किसी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन की बेंजीन रिंग की बच्चों हाइड्रोजन रिप्लेस कर दी जाती है एसिल या एल्किल ग्रुप द्वारा, तो इसी को कहते हैं बच्चों Friedel craft reaction in presence of anhydrous A L C L three. अब इसमें A L C L three catalyst का काम करता है बच्चों और साथ ही साथ ये जनरेट करता है किसको, इलेक्ट्रोफाइल को, ठीक है। तो इलेक्ट्रोफाइल को जनरेट करने, बस यही इसकी मैकेनिज्म बच्चों। अगर इलेक्ट्रोफाइल कैसे जनरेट होगा अगर ये मालूम हो गया तो आपको कुछ करना नहीं है, आर्थो और पैरा पर चिपका करके प्रोडक्ट बना लेना है। तो बस बच्चों आज यहीं तक, वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक करिएगा बच्चों, ठीक है। हाँ, एक चीज़ और सूचना हम दे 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 दूँ, अब 10 तारीख के बाद बच्चों हो सकता है कि हम आपको ऑनलाइन दे आएँ, तो ऑनलाइन में बच्चों ज़्यादा खिंच जाएगा, लगभग एक चैप्टर पूरा ख़त्म हो जाएगा एक एक दिन बच्चों, तो उसका लिए हम थोड़ा प्रयास कर रहे हैं ऑनलाइन लाने का, तो हो सकता है बच्चों 10 तारीख से हम ऑनलाइन हो जाए। तो इसी सूचना के साथ बच्चों जय हिंद और थैंक यू.